नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube के इस digital platform AK academy foundation group पर। मैं आपका होस्ट और दोस्त अशोक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, आज का हमारा, हमारी जो क्लास है वो रहने वाली है राजस्थान के सामान्य ज्ञान से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ के बारे में साथियों। तो आप सभी लोग जो है वो एक बार इस क्लास को ज़रूर देखें। इसके अंदर हम पंद्रह क्वेश्चन और आंसर यहाँ पे करेंगे। तो सभी साथियों से एक बार निवेदन है कि इस क्लास को शुरू होने से पहले जो भी कोई व्यक्ति क्लास नई नई क्लास हमारी देख रहा है या नया व्यक्ति हमसे जुड़ा है तो उससे निवेदन है कि वो एक बार हमारी इस क्लास को सब्सक्राइब करें, लाइक भी कर दिया करें कृपया, शेयर तो साथ में अपने दोस्तों के साथ कर भी दीजिएगा साथियों। तो शुरू करते हैं आज की हमारी इस क्लास को साथियों। सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पे। सबसे पहला क्वेश्चन है कि राजस्थान को कुल कितने भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है? तो आपका क्या आंसर इस यहाँ पर रहने वाला है, राजस्थान को कुल कितने भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है? तो राजस्थान को कुल चार भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है। कुल चार भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है। चार भौतिक प्रदेशों में नंबर एक पे आता है उत्तरी पश्चिमी मरुस्थल आता है। कौन सा आता है? उत्तरी पश्चिमी मरुस्थल आता है। दूसरे नंबर के ऊपर बात करते हैं तो आपका अरावली पर्वतमाला आता है। तीसरे नंबर के ऊपर बात करते हैं तो आपका पूर्वी मैदानी प्रदेश आता है, पूर्वी मैदानी प्रदेश आता है। और चौथे नंबर के ऊपर बात करते हैं तो आपका दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश आता है। क्या आता है? दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश आता है। यानी कि राजस्थान को कुल कितने भागों में? चार भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है। तो ये क्लास मैंने आपको करवाई है, राजस्थान का भूगोल चल ही रहा है, तो सभी लोग एक बार उन क्लासेस को भी जरूर अटेंड करें। अगला क्वेश्चन हमारा है कि राजस्थान की स्थलीय सीमा की कुल लंबाई कितनी है? राजस्थान की स्थलीय सीमा की यहाँ पर इसने कुल लंबाई पूछी है। तो कुल लंबाई का मतलब क्या हो गया कि देखो, राजस्थान की कुल जो स्थलीय सीमा की लंबाई है 5920 किलोमीटर है। कितनी है? 5920 किलोमीटर है, जिसमें से 1050 किलोमीटर इसकी अंतरराष्ट्रीय सीमा रेखा है। यानी कि 1050 किलोमीटर जो सीमा है इसकी वो किसके साथ लगती है? पाकिस्तान के साथ में लगती है साथियों। तो कुल कितनी है? तो यहाँ पर आपकी 1050 अंतरराष्ट्रीय सीमा रेखा है। टोटल इसकी जो लंबाई है वो 5920 किलोमीटर है साथियों। उसके बाद में हम बात करते हैं कि राजस्थान का निम्न में से कौन सा जिला अंतर्वर्ती जिला है?
अंतर्वर्ती जिले का मतलब ये होता है कि जो राजस्थान के बिल्कुल बिल्कुल और बिल्कुल मध्य भाग में है, यानी कि जिसके साथ में किसी भी राज्य की सीमा नहीं लगती है। तो राजस्थान का अंतर्वर्ती जिला है पाली साथियों। पाली के साथ में किसी भी राज्य की सीमा नहीं लगती है। यदि हम बात करें राजस्थान के अंदर कुल कितने अंतर्वर्ती जिले आते हैं, तो राजस्थान में कुल आठ अंतर्वर्ती जिले आते हैं। ठीक है, अब यदि हम बात करते हैं आठ अंतर्वर्ती जिलों में पाली आता है, नागौर आता है, अजमेर आता है, राजसमंद आता है, इसके अलावा आपका जयपुर आता है, जयपुर आता है, टोंक आता है, दौसा आता है। तो ये सारे के सारे जिले आते हैं आपके अंतर्वर्ती जिलों की श्रेणी में काउंट किए जाते हैं। उसके बाद में आता है कि राजस्थान को दो भागों में बांटने का कार्य कौन सी संरचना करती है। राजस्थान को दो भागों में बांटने का कार्य कौन सी संरचना करती है? मैंने आपको बहुत ही डीपली से अरावली पर्वतमाला में ये पढ़ाया है। राजस्थान को दो भागों में बांटने का कार्य करती है सब अरावली पर्वतमाला। अरावली पर्वतमाला क्या करती है कि राजस्थान के बिल्कुल मध्य भाग से गुजरती है और अरावली पर्वतमाला जो है वो आपकी राजस्थान को दो भागों में बांटने का कार्य करती है। क्या करती है? राजस्थान को दो भागों में बांटने का कार्य करती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पे आता है कि राजस्थान का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? ये प्रश्न बहुत ही बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर है साथियों। राजस्थान का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? तो राजस्थान का भीष्म पितामह है राणा चूड़ा को कहा जाता है। राणा चूड़ा किसका पुत्र था? तो राणा लाखा का पुत्र था। किसका पुत्र था? राणा लाखा का पुत्र था। राणा चूड़ा ने आजीवन अविवाहित रहने की कसम खाई थी अपने पिताजी के समक्ष। अपने पिताजी के वचनों को पूरा करने के लिए राणा चूड़ा ने कसम खाई थी कि मैं आजीवन जो है वो कुंवारा रहूंगा, शादी नहीं करूंगा। तो ये राणा लाखा का पुत्र था राणा चूड़ा, जिसको राजस्थान का भीष्म पितामह कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद में आता है कि निम्न में से अन्न का कटोरा प्रदेश किसे कहते हैं? निम्न में से अन्न का कटोरा प्रदेश किसे कहा जाता है? तो अन्न का कटोरा प्रदेश कहते हैं, आप बता सकते हो, कोई कमेंट करें। अन्न का कटोरा प्रदेश कहते हैं पूर्वी मैदानी प्रदेश को। यहां पर आप एक बात नोट करें, यहां पे प्रदेश लिखा हुआ है, यानी कि आपका जो पूर्वी मैदानी प्रदेश है उसे अन्न का कटोरा प्रदेश कहते हैं। यदि बात आ जाए जिले पे, यानी कि अन्न का कटोरा जिला कौन सा है, तब आपका उत्तर होगा श्री गंगानगर। तो राजस्थान का निम्न में से अन्न का कटोरा जिला कौन सा है, तो श्री गंगानगर करना है। और अगर अन्न का कटोरा प्रदेश आ जाए तो उस कंडीशन में पूर्वी मैदानी प्रदेश यहाँ पर आपको करना है।
उसके बाद में नेक्स्ट प्रश्न देखिए। नेक्स्ट प्रश्न आपका आता है कि राजस्थान का मिनी माउंट आबू कहाँ पर स्थित है? राजस्थान का मिनी माउंट आबू, राजस्थान का मिनी माउंट आबू आपके बाड़मेर में स्थित है। बाड़मेर में आपने नाम सुना होगा छप्पन की पहाड़ियां। कौन सी पहाड़ियां? छप्पन की पहाड़ियां नाम सुना होगा। जो छप्पन की पहाड़ियां हैं इसे ही क्या कहा जाता है? राजस्थान का मिनी माउंट आबू कहा जाता है। तो ये कहाँ पर स्थित है? आपका बाड़मेर के अंदर स्थित है। इसके अलावा बाड़मेर के अंदर एक और है चौहटन। बाड़मेर का कौन सा क्षेत्र है? तो चौहटन क्षेत्र यहाँ का प्रसिद्ध है, है ना। तो चौहटन प्रसिद्ध है। चौहटन के अंदर क्या होता है? चौहटन के अंदर सुइयों का मेला लगता है, जिसे क्या कहते हैं? राजस्थान का अर्ध कुंभ के नाम से जाना जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट नंबर के ऊपर निम्न में से गेटोर की छतरियां कहां पर स्थित है? गेटोर की छतरियां, गेटोर की छतरियां आपके कहां पर स्थित है? जयपुर के अंदर स्थित है। जो कछवाहा राजवंश है ना, कछवाहा राजवंश, ये कछवाहा राजवंश के राजवंश जो था उसके राजाओं का निजी शमशान घाट है ना, उसी शमशान घाट को क्या कहते हैं? गेटोर की क्षत्रियां कहते हैं। क्षत्रियों का मतलब जहां पे जो है वो किसी राजा की मान लीजिए जो है वो दाह संस्कार किया गया था, तो वहां पे क्या हुआ कि उस दाह संस्कार वाली जगह पे एक छतरी बना दी। तो इस प्रकार की छतरियां हो गई गेटोर की छतरियां। तो ये कहाँ पे है? तो ये आपके जयपुर के अंदर पाई जाती है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न आर्ट एंड कल्चर का, बखेर क्या होती है? बखेर क्या होती है? बखेर, बखेर क्या है? एक प्रकार का संस्कार है, एक प्रकार का आभूषण है या एक प्रकार का स्थान है। तो बखेर जो होती है वो एक प्रकार का संस्कार है। संस्कार किस प्रकार से है कि जब जो अर्थी होती है ना, अर्थी अंत्येष्टि के समय जो अर्थी होती है, उस अर्थी के पीछे जो पैसे उछालने की प्रक्रिया होती है या पैसे उछालने का जो संस्कार होता है उसे बखेर कहते हैं। और बखेर को क्या कहते हैं? उछाल के नाम से भी जाना जाता है, है ना। तो इसे क्या कहते हैं? बखेर कहते हैं। उसके बाद में अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारा यहाँ पे आता है कि गणेश्वर सभ्यता निम्न में से किस नदी के किनारे स्थित है? गणेश्वर सभ्यता पहली बात तो कहाँ पर है? तो ये आपकी सीकर के अंतर्गत पाई जाती है। और ये किस नदी के किनारे स्थित है? तो आपकी कांतली नदी के किनारे स्थित है। गणेश्वर सभ्यता सीकर के अंदर है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट प्रश्न देखिए, नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर आपका आता है कि राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है जो तीन राज्यों के साथ सीमा का निर्धारण करता है? अलवर, भरतपुर, धौलपुर या करौली। तो राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है जो कि तीन स्टेट के साथ में सीमा का निर्धारण करता है? तो इसका नाम आप बता दीजिए, भरतपुर है। भरतपुर जो है वो तीन राज्यों के साथ सीमा का निर्धारण करता है। कौन कौन से?
बताता हूँ। हरियाणा के साथ में सीमा का निर्धारण करता है, इसके अलावा यूपी के साथ में निर्धारण करता है और एमपी के साथ में भी ये सीमा का निर्धारण करता है। तो भरतपुर जो जिला है वो आपके हरियाणा, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के साथ में सीमा का निर्धारण करता है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट नंबर के ऊपर आता है कि विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति राजस्थान में कहाँ पर स्थित है। विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति, प्रशस्ति या यूं कह सकते हैं इसको राज प्रशस्ति, कहाँ पर स्थित है? राज सम, जो प्रशस्ति है वो आपके राजसमंद के अंदर स्थित है। राजसमंद के अंदर ये कहाँ पे है? तो ये जयसमंद, सॉरी, राजसमंद झील के किनारे स्थित है। कहाँ पे है? तो राजसमंद झील के किनारे ये उत्कीर्ण है। विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति है, है ना। और इसको किसके द्वारा बनाया गया था? तो राज सिंह के द्वारा बनाया गया था, है ना। राजसमंद झील के किनारे ये राज प्रशस्ति स्थित है, जो कि विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति है एकमात्र राजस्थान में, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि बलदेव पशु मेला निम्न में से कहां पर आयोजित किया जाता है? बलदेव पशु मेला जो है वो आपके नागौर के अंदर आयोजित किया जाता है। बलदेव पशु मेला किसकी याद में मनाया जाता है? तो यहाँ पर एक किसान थे बलदेव, बलदेव की याद में ये मनाया जाता है। बलदेव पशु मेला नागौर के अंदर ये आयोजित किया जाता है। उसके बाद में आता है कि मिट्ठे शाह की दरगाह कहाँ पर स्थित है? मिट्ठे शाह की दरगाह कहाँ पर स्थित है? आप सभी बताइए इसका आंसर, ठीक है। मिट्ठे शाह की जो दरगाह स्थित है वो आपके कहाँ पे स्थित है? गागरोन दुर्ग झालावाड़ के अंदर कौन सी दरगाह स्थित है? मिट्ठे शाह की दरगाह है गागरोन दुर्ग झालावाड़ में स्थित है साथियों। उसके बाद में नेक्स्ट नंबर और फाइनल और अंतिम जो हमारा क्वेश्चन है वो है कि राजस्थान का पहला गोमूत्र बैंक कहाँ खोला गया है? पहला गोमूत्र बैंक कहाँ पर खोला गया है? तो इसका आंसर है सांचोर जालोर के अंदर ये खोला गया है। और ये कौन सी गौशाला है? तो पथमेड़ा गौशाला के अंदर ये जो है आपका खोला गया है। विश्व यानी कि भारत का एकमात्र, राजस्थान का एकमात्र पहला गोमूत्र बैंक यहाँ पर खोला गया है सांचोर जालोर के अंदर। तो ये हमारे पंद्रह प्रश्नों की अति महत्वपूर्ण जो सीरीज है वो हमारे यहाँ पे पंद्रह प्रश्न कंप्लीट हो गई। तो इसी के साथ साथियों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को हमारी ये पंद्रह प्रश्नों की सीरीज बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो आप इसको लाइक करें और हमें रिव्यू ज़रूर करें कि हाँ, ताकि हम आगे भी इसी प्रकार की जो सीरीज़ है वो आप सभी लोगों के लिए लेकर के आएँ। तो इसी के साथ साथियों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।